जो आज क्लास ट्वेल्थ चार दस दो हज़ार चौबीस को इतिहास विषय का SA-1 अर्द्धवार्षिक परीक्षा था। आप लोगों ने कितना सही किया, आंसर मिलान कर ले और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप लोगों का कितना स्कोर 40 में आएगा। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला आपका क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो हम लोग सभी जानते हैं पुरातत्व का जन, जनक जो है अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। दूसरा है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? तो इसका स्थापना जो है आपका कुमार गुप्त ने किया था, तो दूसरा का बी हो जाएगा। तीसरा है, महाभारत का फारसी अनुवाद का नाम क्या है? तो इसका फारसी अनुवाद का जो नाम है वो है रजमना रज्मनामा। चौथा है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो उनको ज्ञान की जो प्राप्ति है वो बौद्ध गया में हुई थी। पांचवा है, अल बरूनी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका जन्म हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं, इसका जन्म ख्वारेज्म में हुआ था। पीर का अर्थ है, तो पीर का अर्थ होता है गुरु। हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह का प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो इसका प्रमाण जो है वो आपका लोथल से मिलता है। तो सातवां का आपका हो जाएगा डी। इंडिका की रचना किसने की? तो इंडिका की रचना मेगास्थनीज ने की थी, ये बहुत बार बता चुके हैं बच्चों, और क्वेश्चन आ गया। मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख है, ये भी बताया हुआ क्वेश्चन है, 8 प्रकार। तृतीय बौद्ध संहिता का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका आयोजन जो है वो पाटलिपुत्र में हुआ था। प्राचीनतम भक्ति आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका नेतृत्व जो है अलवार एवं नयनार ने किया था। झारखंड एवं बांग्ला बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार किसने किया? तो इसका प्रचार प्रसार जो है चैतन्य महाप्रभु ने किया था। किताब उल हिंद की रचना किसने की? तो हम लोग सभी जानते हैं, बहुत बार बता चुके हैं, अल बरूनी ने की थी। मगध मगध महाजनपद की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? तो उसकी प्रारंभिक राजधानी जो है वो राजगीर में ही थी। किस तमिल ग्रंथ को तमिल वेद कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो है आपका नल यार दिव्य प्रबंधम। 15 का आपका हो जाएगा बी।
शेख मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? ये भी बताया हुआ ही क्वेश्चन आ गया बच्चों, ये है अजमेर में। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो हड़प्पा जो है ये बताया हुआ क्वेश्चन आ गया, रावी नदी के किनारे। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख किसने लिखा? तो ये लेख जो है हरिसेन ने लिखा। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो उसका था ऋषभ देव। ये भी बताया हुआ क्वेश्चन आ गया बच्चों। कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या था? तो कौटिल्य का जो वास्तविक नाम था वो था विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त के नाम से ही वो पंचतंत्र की कहानी लिखा करते थे। हड़प्पा वासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो ये भी बताया हुआ क्वेश्चन आ गया, लोहा। फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो फाह्यान जो है वो आया था आपका चंद्रगुप्त के शासनकाल में। महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का जो नाम था वो सिद्धार्थ था। किस काल को भारत का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो गुप्त काल को भारत का स्वर्ण काल कहा जाता है। भारत के किस क्षेत्र में हड़प्पा सभ्यता का विकास हुआ? तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा पश्चिमोत्तर। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल नगर कौन है? तो सबसे बड़ा नगर स्थल है मोहनजोदाड़ो। अशोक के अभिलेख में कितने प्रांतों का उल्लेख किया गया है? तो यहाँ पर आपका उल्लेख किया गया है चार। अट्ठाईस का हो जाएगा बी चार। फूट डालकर विजय प्राप्त करने की नीति सर्वप्रथम किस राजा ने चलाई? ये भी बताया हुआ क्वेश्चन आ गया बच्चों, अजात शत्रु ने। त्रिपिटक साहित्य किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक जो है वो आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। हड़प्पा सभ्यता किस काल की सभ्यता मानी जाती है? तो ये आपका माना जाता है कांस्ययुगीन सभ्यता। निम्नलिखित में कौन कबीर के दोहे का संकलन है? तो बत्तीस का आपका ए हो जाएगा बीजक। इब्न बतूता किस देश का निवासी था? तो वो मोरक्को का निवासी था। तैंतीस का सी हो जाएगा। चौंतीस है आपका अभिलेखों के अध्ययन को कहा जाता है। तो अभिलेखों के अध्ययन को एपिग्राफी कहा जाता है। श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो इसका संबंध जैन धर्म से है।
इब्न बतूता ने किस पुस्तक की रचना की थी, ये बताया हुआ क्वेश्चन आ गया रिहिला, कहीं कहीं रेहला भी लिखा रहता है, दोनों करेक्ट ही है। स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो स्तूप जो है वो आपका है बौद्ध धर्म से संबंधित। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, ये भी बताया हुआ क्वेश्चन आ गया बच्चों, कालिदास को। जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो वास्तविक संस्थापक जो है वो ऋषभ देव को माना जाता है। मोहनजोदाड़ो का उल्लेख उत्खनन किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था राखल दास बनर्जी द्वारा 1921 में। तो बच्चों आप लोगों ने कितना सही किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ। जय हिंद, जय भारत।